गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम आपको एक वीडियो दिखाने जा रहे हैं। सारा ध्यान आपका आपकी स्क्रीन पे। अच्छी तरह से इसको देखेंगे और फिर मैं इससे कुछ आपसे प्रश्न करूँगी। चलिए, देखिए, ये वीडियो आपके स्क्रीन पे। ठीक। क्या देखा आपने? अच्छा वेरी गुड क्या कर रहे थे वो लोग? ऐसा होता है क्या? कभी देखा है ऐसा? मैंने तो नहीं देखा, आपने देखा है तो बताइए।
चूहे और बिल्ली को आपने इस तरह से कभी बातचीत करते देखा है? एक साथ देखा है? इतने, देखिए दोनों कितने कोजी थे, दोनों में कोई झगड़ा नहीं, कोई कुछ नहीं, न चूहा भाग रहा था बच के और न बिल्ली उसको पकड़ने की कोशिश कर रही थी, बल्कि दोनों एक साथ बहुत आराम से थे। ऐसा कभी हुआ है? नहीं हुआ है। आपने नहीं देखा है। ऐसी ही एक चूहे बिल्ली की बातचीत अभी हम पढ़ने जा रहे हैं अपने इस फ़र्स्ट चैप्टर में। फिर हम बाद में आपसे ये बात करेंगे कि ये चूहा बिल्ली, ये माउस और कैट, उसी माउस और कैट की तरह से है, जैसा अपन ने वीडियो में देखा कि उससे कुछ अलग है। जब हम इसको पढ़ेंगे तो हमको समझ में आएगा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपका चैप्टर नंबर वन, नाम है कॉन्वर्सेशन। कॉन्वर्सेशन का मतलब होता है बातचीत। अब मैं आपको कुछ बातें बता रही हूँ, ध्यान देंगे आप लोग पूरी तरह से। मैं पढ़ूँगी, आप लोग फॉलो करेंगे, आपकी पूरी नजर आपकी किताबों पे होगी। जो टीचर यहाँ पे सपोर्टिव टीचर के रूप में क्लासरूम में मौजूद हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि बच्चों को इंडिविजुअल बुक लाने के लिए कहें। सबकी बुक अपनी हो, आप एक पेंसिल रखिए अपने हाथ में, आपकी बुक हो, आपका पूरा ध्यान आपकी किताब पे। हमारा जो पहला पोर्शन होगा इस वीडियो का, उसमें हम आपको सिर्फ ये पढ़ के बताएँगे किस तरह से पढ़ना है, और आपको ध्यान से हर एक शब्द को सुनना है, उस शब्द को समझने की कोशिश करनी है, उस शब्द को कैसे पढ़ते हैं ये जानने की कोशिश करनी है। आपको जो भी चीज ऐसी लगे कि ये आप नहीं जानते हैं, उसको आप वहीं पर नोट कर लीजिएगा। ये फॉल्स रेवरेंस जो हमारे दिमाग में होता है ना, फॉल्स रेवरेंस इस शब्द को आपने नहीं समझा होगा, मैं बता दूँ, नकली सम्मान करना। हम किताब का सम्मान कि उसमें कुछ लिखेंगे तो वो खराब हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है बेटा। किताबों में अगर आप कुछ लिखे हैं और वो काम की चीज है, वो पढ़ने से संबंधित है, तो वो आप किताब के सम्मान को कहीं भी ठेस नहीं पहुँचा रहे हैं। तो मेरा आपसे ये सजेशन है, मेरा ये सुझाव है आपके लिए कि जो भी मैं बताऊँ और जो आप नहीं जानते हैं उसको कॉपी में नोट करने का काम आप होमवर्क के रूप में बाद में कर सकते हैं, लेकिन हमारे पढ़ते समय, वीडियो के चलते समय जो भी कुछ मैं आपको बताऊँ, आप सीधे अपनी किताब में ही उस शब्द के नीचे नोट कर लीजिए, जिससे आपको दोबारा जब आप अपनी किताब को खोलें तो आपको उस शब्द का अर्थ खोजने के लिए अपनी कॉपियों के पन्ने पलटने की आवश्यकता ना पड़े। तो ये चीजें क्लियर हो गई। हमारे सारे बच्चों ने किताबें खोल ली हैं, सबके हाथ में पेंसिल है, सबकी नजरें किताबों पे। अब आपको बिल्कुल अपनी स्क्रीन पे देखने की जरूरत नहीं है, आपकी नजरें आपकी किताबों पे।
रेडी स्टार्ट हम हैं अपने लेसन वन में कॉन्वर्सेशन कॉन्वर्सेशन सम इसे कन्वर्सेशन भी कहते हैं। कुछ लोगों के मुँह से कन्वर्सेशन या कॉन्वर्सेशन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बोल सकते हैं। Mousy mousy where is your little wee housey here is the door under the floor said Mousy Mousy. Mousy Mousy, may I come into your housey? You can't get in. You have to be thin, said Mousy Mousy. ये मैंने एक बार पढ़ा, मैं आपके लिए एक बार और पढ़ती हूँ। छोटी सी कविता है, फिर एक बार हर एक शब्द पे आपकी उंगली, उसके बाद आप बिल्कुल शांत मन से पढ़ेंगे और आप इसका अर्थ जानने की कोशिश करेंगे और उस बीच में जो आपके शिक्षक हैं वो आपसे पढ़वा के भी देखेंगे कि आप पढ़ पा रहे हैं कि नहीं। मैं एक बार और रीड करूँगी, ध्यान देंगे। हमारा चैप्टर वन नाम है conversation. Mousy mousy where is your little wee housey? Here is the door, under the floor, said Mousy Mousy. Mousy Mousy, may I come into your housey? You can't get in. You have to be thin, said Mousy Mousy. अब टाइम है आपकी साइलेंट रीडिंग का। हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।